नमस्कार, TRAINS AND TRAVEL में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये वीडियो भेजा है इरशाद अली, हमारे रेल रिपोर्टर ने। आज के वीडियो में नज़र डालेंगे SitapurCityJunction से रोजा तक। सीतापुर जंक्शन जो हमारा एनईआर का है, वहाँ से SitapurCityJunction और SitapurCityJunction से आगे फिर रोजा की दिशा में अब महोली तक और उसके आगे नेरी तक जो सेक्शन हमारा बचा है दोहरीकरण के लिए, यहाँ पर उत्तर रेलवे में हमारे ये सेक्शन आता है, जहाँ पर ये हम आपको व्यू दिखा रहे हैं। ये प्लेटफॉर्म नंबर चार यहाँ पर तैयार किया जा रहा है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कंक्रीट के स्लीपर्स ढेर सारे रखे हुए हैं। बाएं हाथ पर आपको ट्रैक दिख रहा होगा और ये जो सड़क आ रही है ये खिसकाई जाएगी, शिफ्ट होगी। जंक्शन बॉक्सेस ये जो आप देख रहे हैं इन सब की भी शिफ्टिंग होगी यहाँ से, क्योंकि यहाँ पर ट्रैक आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आगे का ट्रैक उखाड़ दिया गया है। ये देखिए ट्रैक यहाँ पर ख़त्म हो गया। अब आगे बैलास्ट आपको नज़र आ रहा होगा और यहाँ पर प्लेटफॉर्म नंबर चार जो है वो तैयार किया जा रहा है SitapurCityJunction साइड में। और यहाँ पर कार्य जो हैं अभी तेज़ी से चल रहे हैं। तीस अक्टूबर तक आप मान के चलिए कि काम यहाँ पर तेज़ रफ्तार में होगा जितना हो सकता है। उसके बाद लेबर दीपावली और छठ पूजा की छुट्टियों में गांव चली जाएगी और उसके बाद आप मान के चलिए कि दस या बारह नवंबर के आसपास के बाद से फिर वापस ठेकेदार आएंगे, कॉन्ट्रैक्टर हमारे सब, और जो लेबर है धीरे धीरे वापस आ जाएगी। और उसके बाद आप मान के चलिए चौदह पंद्रह नवंबर के आसपास से फिर जो डबलिंग का काम है ये अब होना है नेरी तक, बरस्ता हेमपुर महोली, इसमें रफ्तार आएगी, कार्य तेज़ होंगे। यहाँ पर लेबर अभी फ़िलहाल लगी हुई है। कंक्रीट के स्लीपर्स आप देख सकते हैं, चट्टे यहाँ पर एक के ऊपर एक किस प्रकार से ढेर सारे कंक्रीट स्लीपर्स यहाँ पर ला करके रख दिए गए हैं, क्योंकि नंबर ऑफ़ ट्रैक्स भी बढ़ेंगे, जाहिर सी बात है। डबलिंग का काम हो रहा है दोहरीकरण का इस सेक्शन पर, तो यहाँ पर ट्रैक्स जो हैं उनका विस्तार भी होगा, प्लेटफॉर्म जो हैं वो भी एक्सटेंड हो रहे हैं, उनकी लंबाई यहाँ पर बढ़ाई जाएगी, जैसा इरशाद बता रहे थे। आप देख सकते हैं कितना सारा कंस्ट्रक्शन का जो मटेरियल है यहाँ पर डंप है, ढेर सारी बजरी आपको दिख रही होगी, कंक्रीट यहाँ पर ढेर है। ट्रैक्टर ट्रॉली की मदद से तमाम सीमेंट और बाकी का जो मटेरियल यूज़ होना है वो यहाँ पर डंप किया जा रहा है, साइट पर बराबर पहुँचाया जा रहा है। रेल बेड आगे तैयार किया जा रहा है, वहाँ पर भी क्योंकि बीच में बारिश बहुत पड़ी, आपको जैसा सबको पता है, ज्ञात होगा, कई जगह फ्लडिंग भी हुई है, उससे तमाम जगह मिट्टी कट गई है, बह गई है, तो उस पर लेवलिंग अभी और की जाएगी मिट्टी डाल करके। जहाँ पर सरायन नदी पर पुल बन रहा है उसका कार्य भी हम आपको इसी वीडियो में आगे दिखाएंगे, वहाँ पर भी तेज़ रफ्तार में गर्डर्स का इरेक्शन हो रहा है। गर्डर्स का जो ब्रिज है हमारे वहाँ पर तैयार किया जा रहा है और एक पुल एक साइड में काफ़ी रख भी दिया गया है गर्डर, गर्डर ब्रिज वहाँ पर रखा जाएगा, वो हम आपको उसका व्यू भी दिखाएंगे। ये आप देख सकते हैं किस प्रकार से कंक्रीट के स्लीपर्स यहाँ देखिए दूर तक आपको नज़र आ रहे होंगे। ट्रेन सामने खड़ी हुई है और ये जो वाइट जंक्शन बॉक्सेस अभी आप देख रहे हैं, इनमें से बहुत सारे जंक्शन बॉक्सेस पूरी शिफ्टिंग होगी, नए जंक्शन बॉक्सेस यहाँ पर लगाए जाएंगे जब इनका कनेक्शन किया जाएगा। सिग्नलिंग वगैरह सब यहाँ पर जो सिग्नलिंग सिस्टम है वो पूरा बदलेगा, पैनल रूम पूरा नए सिरे से तैयार होगा, जैसा आप सब जानते हैं दोहरीकरण में होता है। बिल्डिंग भी पूरी नई कंस्ट्रक्शन उसका होगा, जिसके अंदर से फिर सारा रेलगाड़ियों का जो संचालन है उनका ऑपरेशंस उसके अंदर से फिर किया जाएगा। डबल लाइन के हिसाब से पैनल रूम तैयार हो जाएगा। लेबर यहाँ पर आप देख सकते हैं सामने आगे की दिशा में काम चल रहा है बराबर। और प्लेटफॉर्म के निर्माण के लिए जो ब्रिक्स होती हैं, गुम्मे वगैरह, वो भी आ गए हैं यहाँ पर। ये देखिए ईंटें रखी हैं ढेर सारी और लेबर लगे हुए हैं। देखिए ट्रैक्टर ट्रॉली आ गई जिसकी सहायता से यहाँ पर बालू है, मोरंग है और जो चीज़ें हैं वो लाई जा रही हैं, बराबर डंप की जा रही हैं। काफ़ी बड़ी संख्या में ईंट यहाँ पर उतरी हुई है, आप देख सकते हैं। तो कंस्ट्रक्शन इस समय पूरी रफ्तार से चल रहा है, कार्य में तेज़ी है और 30 अक्टूबर तक आप मान के चलिए कि कार्य होंगे, उसके बाद कार्य बंद हो जाएगा। धनतेरस, छोटी दिवाली, बड़ी दीपावली हमारी और भैया दूज, फिर छठ पूजा है, तो वो पंद्रह दिन आप मान के चलिए, क्योंकि जब गांव जाता है इंसान तो पंद्रह दिन छुट्टी हो जाती है। पंद्रह दिन कोई भी कार्य फिर रेलवे में यहाँ पर जितने भी प्रोजेक्ट्स एन ई आर के चल रहे हैं, पंद्रह दिन बिल्कुल आप छुट्टी मान के चलिए कि पंद्रह दिन कार्य बाधित रहेंगे और उसके बाद फिर पंद्रह नवंबर के आसपास से ही कार्य वापस रिज्यूम होगा, फिर से शुरू होगा, उसकी शुरुआत होगी। ढेर सारा गुम्मा आप देख रहे हैं, पुराना तमाम गुम्मा यहाँ निकला हुआ है। और जो प्लेटफॉर्म है बाएं हाथ पर यहाँ पर जो ये आप देख रहे हैं जगह, यहीं पर प्लेटफॉर्म नंबर चार पूरा तैयार होगा, जैसा इरशाद बता रहे थे, उसकी कवायद चल रही है। और यहाँ पर नंबर ऑफ़ ट्रैक्स बढ़ाए जाएंगे, क्रेन वगैरह सब लगी हुई है, ट्रैक्स यहाँ पर और डाले जाएंगे, रोड यहाँ पर थोड़ी कटेगी, शिफ्ट होगी, तो जो ट्रैक्स की संख्या है वो बढ़ेगी यहाँ पर। और बैलास्ट वगैरह रेल बेड अभी यहाँ पर और तैयार किया जाएगा, उसका भी अभी कार्य चल रहा है, धीरे धीरे उसमें भी तेज़ी आ रही है। तमाम सारी मशीन्स और लेबर के साथ इस कार्य को किया जा रहा है दोहरीकरण का। और जैसा आप जानते हैं कि नेरी से बरतारा तक का जो सेक्शन है वो चालू हो चुका है डबल लाइन पर। अब बरतारा से रोजा का जो सेक्शन थोड़ा सा सात किलोमीटर लगभग बचा है, जो उस पर कार्य लगभग हो चुका है और जल्दी ही उम्मीद है दीपावली के बाद दिसंबर तक वहाँ पर चीफ कमिश्नर रेलवे सेफ्टी हमारे आएंगे पाठक जी, और उधर उसका निरीक्षण हो जाना चाहिए उतने सेक्शन का। ये आप देख सकते हैं कि मिट्टी जो रेल बेड तैयार किया जा रहा है, अभी इसमें मिट्टी पटान और होगा क्योंकि बारिश में मिट्टी भी देखी जगह जगह कट गई है, बह गई है, बहुत बारिश हुई थी यहाँ पर। तो ये रेल बेड बनाने का जो कार्य चल रहा है सीतापुर जंक्शन और सिटी जंक्शन के बीच में, वो भी हम आपको दिखा रहे हैं। और अभी सराय नदी का जो पुल पड़ता है ब्रिज, उस पर क्या कुछ ताज़ा हालात हैं वो भी हम आपको दिखाएंगे। ये आप देख सकते हैं काफ़ी दूर तक आपको दिखाई दे रहा है कि रेल बेड यहाँ पर जो तैयार किया गया है, तमाम मिट्टी से जो यहाँ पर डाली गई है, पटाई गई थी, इसको मिट्टी को पूरा रोलर से लेवल किया गया था। लेकिन बारिश में जगह जगह मिट्टी कट बहुत गई है, बहुत भीषण बारिश हुई थी, तमाम फ्लड्स आ गए। आपने देखा उत्तराखंड वगैरह में भी, यहाँ पर भी पीलीभीत लखीमपुर में काफ़ी बाढ़ के हालात रहे। और ट्रैक जो है हमारा मैलानी से पलिया वाला भीरा के पास कट गया है, बह गया है वो भी। तो यहाँ पर देखिए जगह जगह मिट्टी जो है इसको फिर से लेवल किया जाएगा और रेल बेड बनाने की इस पर जो है अब तैयारी की जा रही है। तमाम सारी जेसीबी मशीन्स हैं, डंपर्स हैं, बहुत कुछ यहाँ पर लगा हुआ है बराबर। तो ये पूरी लेवल करके इस पर अभी और मिट्टी मुझे लगता है डाली जाएगी, क्योंकि मिट्टी काफ़ी कट गई है। जो रेल बेड है ये हमारा तैयार किया जा रहा। और अभी हम आपको सराय नदी का जो ब्रिज है वहाँ पर क्या कुछ चल रहा है दिखाते हैं। सामने आप देख सकते हैं डंपर वगैरह खड़े हुए हैं। तो मिट्टी अभी इसमें और पटाई जो है वो की जाएगी, इसकी लेवल थोड़ी और ऊपर उठेगी रेल बेड की, जहाँ तक मुझे लगता है। आसपास काफ़ी मिट्टी बह गई है, तो अभी इसको फिर से लेवल किया जाएगा, रोलर वगैरह चला करके इसको लेवल किया जाएगा, दबाया जाएगा जितना दब सकती है मिट्टी। और उसके बाद जहाँ जहाँ जो भी कमी दिखाई देगी उसी हिसाब से रेल बेड को फिट किया जाएगा, ताकि फिर ट्रैक बिछाने का जो कार्य है, बैलास्ट डाल करके कंक्रीट के स्लीपर्स रखने का काम जो है उसको शुरू किया जा सके, ताकि धीरे धीरे जो हमारा ट्रैक है उसकी शेप, उसकी शक्ल यहाँ पर दिखाई देने लगे धीरे धीरे करके। अभी आपको रेल बेड ये दिख रहा है तैयार है, देखिए धीरे धीरे काफ़ी सारी मिट्टी आप देख रहे हैं कट गई है, क्योंकि बारिश बहुत पड़ी थी। ये पूरा व्यू हम आपको दिखा रहे हैं जो रेल बेड तैयार किया जा रहा है। कार्य इसमें तेज़ी से चल रहे हैं और लेबर अभी लगी हुई है। और 30 अक्टूबर तक तो आप मान के चलिए कि कार्य तेज़ी से होंगे। उसके बाद फिर 15 नवंबर जैसा मैंने आपको बताया है कि तभी फिर कार्य शुरू होगा छुट्टी के बाद। तो ये रेल बेड का हाल है। और ये सराय नदी का जो गर्डर ब्रिज है, देखिए एक तरफ के जो ब्रिज हैं ये रख लिए गए हैं, देखिए यहाँ पर किस प्रकार से गर्डर ब्रिज देखी है। और दूसरा देखिए नीचे वहाँ पर अभी लेफ़्ट हैंड पर तैयार हो रहा है, वर्कर्स लगे हुए हैं। ओपन वेब गर्डर ब्रिज जो होता है इसको तैयार किया जा रहा है और अभी ऊपर इसको रखा जाएगा। लेवल डिफरेंस अभी आपको दिख रहा होगा कि रेल बेड नीचे है और जो हमारा पुल है ब्रिज उसकी ठोकर ऊपर है, थोड़ा सा लेवल का फ़र्क है। ये यहाँ से आप समझिए, ये पुराना पुल है दाहिने हाथ पे जिस पे अभी TRAINS चल रही हैं। एग्जिस्टिंग हमारा जो ट्रैक है, ये देखिए लेवल डिफरेंस आपको समझ में आ रहा होगा। तो अभी ब्रॉड गेज के हिसाब से लेवल रेल बेड की जो है नीचे है, ये अभी और ऊपर आएगी और इस ब्रिज के ऊपर से फिर ट्रैक निकलेगा। तो ये जो अभी दो ढाई फुट का आप लेवल का डिफरेंस देख रहे हैं, तो अभी इसमें काफ़ी सारी चीज़ें बजरी वगैरह डाल करके लेवल करके इसकी बैलास्ट वगैरह डाल के ट्रैक जब उठेगा तो पुल की हाइट जहाँ पर आ रही है ठोकर वहाँ तक आएगा। और ये सामने गर्डर में जो इस्तेमाल हो रहा है तमाम सारा मटेरियल यहाँ पर डंप है, आयरन ढेर सारा रखा है। ये ब्रिज देखिए तैयार किया जा रहा है, वेल्डिंग वगैरह उस पर हो रही है, बोल्ट्स वगैरह जो लगाए जाते हैं किस तरह से देखिए तैयार हो रहा है। नए गर्डर ब्रिज यहाँ पर तैयार हो रहे हैं जिनको रखा जाएगा ऊपर। तो ये पुल का निर्माण जो चल रहा है सीतापुर जंक्शन और सिटी जंक्शन के बीच में, ये सराय नदी पड़ती है, जिसके बाद फिर आगे ट्रैक जाएगा स्टेशन की तरफ और फिर आगे हेमपुर होते हुए फिर महोली और उसके बाद फिर नेरी स्टेशन तक ये कार्य होना है, बचा है जो इधर का कार्य। और 2022 में जाकर के ये कार्य पूरे हो पाएंगे, अभी इसमें समय लगेगा। ये आप देख सकते हैं कितना डिफरेंस है। ट्रैक जहाँ पर आएगा, ठोकर आपको कंक्रीट की जो पुल आ रहा है उसकी ठोकर आपको दिख रही होगी और उससे ये करीबन दो फुट करीबन नीचे है भी रेल बेड। तो ये अभी इस पे और मिट्टी पड़ेगी, बजरी वगैरह जब डाली जाएगी तो इससे फिर लेवल ऊंचा होगा। उसके बाद कंक्रीट के स्लीपर्स को बिछा करके ट्रैक यहाँ पर बिछाया जाएगा। काफ़ी चौड़ा रेल बेड है, ये आप देख सकते हैं कि तैयार किया गया है यहाँ पर। तो कार्य तेज़ी से चल रहे हैं दोहरीकरण के और मेरा अपना ख्याल है कि मार्च का महीना आ जाएगा, मार्च 2022 तक जा कर के इन कार्यों को मार्च अप्रैल आ जाएगा आराम से, तब तक ये कार्य पूरे होंगे।